नमस्ते, आज मैं आपको Raita बताने वाली हूँ। तो जो मैं आपको Raita बताने वाली हूँ वो Raita यहाँ पर मैं Bundi ke laddoo का बताने वाली हूँ। आप ये मेरे हाथ में देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर ये दो लड्डू रखे हैं और लड्डू ये Bundi ke laddoo हैं और अक्सर हम घर पे बनाते हैं या हम बाहर से लाते हैं तो ये लड्डू बच भी जाते हैं और अगर ना भी बचे तो मैं यहाँ पर ये देख रहे हैं ये लड्डू है और इस लड्डू का मैं आपको Raita बताने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने Bundi ke laddoo लिए हैं। लड्डू मैं आवश्यकता अनुसार लूँगी और यहाँ पर मैंने ये हरी मिर्ची ली है जिन्हें मैंने बारीक बारीक काट दिया है और यहाँ पर ये धनिया लिया है जिसे भी मैंने यहाँ साफ करके रख दिया है और नमक और लाल मिर्ची मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार लूँगी। और यहाँ पर मैंने यह एक बाउल दही लिया है। तो मैं यहाँ पर एक बाउल दही में एक बड़ा लड्डू इस्तेमाल करूँगी। तो इसे कैसे बनाना है वो मैं आपको बताऊँगी। तो यहाँ पर मैंने ये छोटा सा प्याला ले लिया है और इसके अंदर मैं यहाँ पर आप ये देख रहे हैं ये लड्डू रखूँगी और ये जो दही है वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो दही मैंने इसमें डाल दिया है। आप यहाँ पर ये हरी मिर्ची देख रहे हैं जिसे मैंने बारीक काट दिया था, वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी और ये हरा धनिया भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। और मैंने आपको बताया है कि नमक मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार लूँगी और थोड़ी सी लाल मिर्ची। याद रखना है आपको, अगर मीठा खाते हैं तो आप इसमें मीठा ना डालें क्योंकि जो लड्डू होता है वो बिल्कुल मीठा होता है, इसलिए आप याद रखें कि कभी भी इसके अंदर चीनी शुगर ना डालें। और अब मैं इसे पूरी तरह से फेंट दूंगी। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर इस लड्डू के दो टुकड़े कर दूंगी और इन्हें बारीक बारीक आप चाहें तो इसे तोड़ भी सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर इसे थोड़ी देर के लिए दही के अंदर इस तरीके से भिंजो दिया है ताकि वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो अब मैं इसको इस तरीके से आप देख रहे हैं और पूरा मैं इसे इस तरीके से फेंट दूंगी।
अच्छी तरह से इसे हिलाना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे पूरी तरह से हिला दिया है और ये जो Raita है वो इस तरह से हो गया है। अगर आप इसे थोड़ा सा पतला करना चाहें तो आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और इसे फ्रिज में रखकर ठंडा करके खाएँ। तो अब मैं इसे बाउल में निकाल दूँगी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से बची हुई Bundi का जो laddoo था उसका मैंने यहाँ पर ये Raita बनाया है और ये रात Raita बहुत ही टेस्टी है। याद रखना है, इसमें शक्कर बिल्कुल ना डालें क्योंकि इसके अंदर शक्कर होती है और किशमिश भी इसके अंदर होती है। इसलिए आप याद रखें कि कभी भी Bundi ke laddoo में शक्कर का इस्तेमाल ना करें। तो इस तरीके से आप ये देख रहे हैं। तो आपको ये Raita बनाना है और खाना है और ये आपको कैसा लगा।